अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, यदि आप कतर में रहते हो और कतर की अहम तरीन खबरों से हमेशा वाकिफ़ रहना चाहते हो तो ये वीडियो को बिना स्किप के पूरा देखिए। चैनल पर नहीं हो या फिर पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको हमेशा फ्री में दोस्तों मिलती रहे। तो साथियों, आज की वीडियो में इस खबर शुरुआत करूंगा अच्छी खबर से। तो भाइयों, जैसा कि आप लोगों को पता है कि कोरोना वायरस जब से आया था तो पूरी दुनिया में सभी जगहों पे हर एक कंट्री में इकोनॉमी काफ़ी ज़्यादा गिर गई थी। तो जाहिर सी बात दोस्तों, कतर की भी इकोनॉमी काफ़ी ज़्यादा गिरी थी। पर दोस्तों, अच्छी खबर निकल कर ये आ रही है कि कतर के हुकूमत के तरफ से और रियल ग्रोथ रेट के हिसाब से कतर में 2022 में दोस्तों वहाँ पे जो इकोनॉमी रिकॉर्ड है वो 8% की वहाँ पे ग्रोथ यानी बढ़ोतरी देखने को मिली है। तो दोस्तों, लगातार इकोनॉमी जो है वो कोरोना वायरस की वजह से हर एक कंट्री का गिर रहा था, तो कतर का भी गिर रहा था। पर दोस्तों, अच्छी खबर यह है कि कतर की इकोनॉमी 2022 में 8% की बढ़ोतरी देखने को मिला है। अगली अपडेट की ओर साथियों चलते हैं। अगली खबर दोस्तों जारी साथियों वो एएफसी एशियन कप को लेकर आ रही। तो भाइयों, जैसा कि आप लोगों को पता ही होगा कि कतर में एएफसी एशियन कप का दोस्तों वहां पे आयोजित किया जाएगा 2023 में ही। तो जो भी भाई लोग आप लोग कतर में एफसीएन एशियन कप वहां पे देखना चाहते हो तो दोस्तों एएफसी एशियन कप का जो कंपटीशन डेट होगा और वेन्यू होगा उसे कंफर्म कर दिया गया है। बहुत ही जल्दी दोस्तों मिनिस्ट्री की तरफ से और एफसीएन एशियन कप के जो अध्यक्ष है उनके तरफ से डेट को और वेन्यू यानी मैच कहां पे करवाया जाएगा, इस सारी चीज़ दोस्तों प्रकाशित कर दी जाएगी मीडिया पे आके। तो दोस्तों, हो सकता है आज से लेकर कल तक मैं आपको बता दूं कि एशिया जो एएफसी एशियन कप होने वाला है वो कहां पे होगा, किस जगह पे होगा और क्या क्या दोस्तों उसका रूल रेगुलेशन है, वो सारी चीज़ आपको बताई जाएगी। अगली खबर दोस्तों जारी साथियों वो आ रही है, बहुत ही बढ़िया खबर है, हमद इंटरनेशनल एयरपोर्ट से आ रही है। तो साथियों पे कतर ड्यूटी फ्री ऑफरिंग वहां पे दिया गया है, जॉब अपॉर्चुनिटी दिया गया है, जो कि सैलरी होगा 4500 कतरी रियाल। तो कतर में दोस्तों ये कतर हमद इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, वहां की ये जॉब निकल कर आई है जिसका नाम दिया गया कतर ड्यूटी फ्री। तो जो भी आप लोग कतर में यदि हमद इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे काम करना चाहते हो तो ऑफिशियल वेबसाइट का हमद इंटरनेशनल एयरपोर्ट का खोल के देख लीजिएगा, वहां से आपको सारी डिटेल मिल जाएगी। जो भी डॉक्यूमेंट्स वगैरह आपसे मांगा जाता है जॉब के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो जॉब के लिए अप्लाई आप कर सकते हो। अगली जो अपडेट दोस्तों आ रही साथियों बहुत ही बड़ी खबर है। दोस्तों, जैसा कि आपको पता ही होगा सऊदी हुकूमत के सऊदी हुकूमत ने वहाँ पे दोस्तों सबसे पह, सबसे पहले दोस्तों सबसे पहले क्रिस्टियानो रोनाल्डो को उन्होंने खरीद लिया। अब दोस्तों खबर निकल कर ये आ रही है कि सऊदी अरेबिया के अल हिलाल फुटबॉल क्लब है, उनके तरफ से ये ऑफिशियली खबर आ रही है कि अर्जेंटीना के जो लियो मेसी है उनको ऑफर दिया जा रहा है कि उनके तरफ से वो खेले। तो दोस्तों अभी तक वैसी लियो मेसी की तरफ से कोई अपडेट्स निकल कर नहीं आई है, पर सऊदी अरेबिया की तरफ से अल हिलाल अल हिलाल जो वहाँ पे कंपनी है, जो अल हिलाल जो फुटबॉल क्लब है, उनके तरफ से लगातार उनको ऑफर दिया जा रहा है। यदि ऑफर को एक्सेप्ट कर लेते हैं तो हो सकता है आने वाले टाइम में लियो मेसी जो लियो मेसी हैं वो कतर की तरफ से अल हिलाल कंपनी की तरफ से खेल सकते हैं।
अगली अपडेट की ओर साथियों चलते हैं। अगली खबर दोस्तों जारी साथियों बहुत ही बड़ी खबर है, क्योंकि दोस्तों ये खबर आ रही है मलेशिया से। दोस्तों मलेशिया में साथियों एक वहाँ पे नियम था कि वहाँ पे जो बड़े क्राइम करते थे, यानी जो संगीन जो अपराध करते थे, उनका वहाँ सज़ा होता था सजाए मौत, यानी सीरियस क्राइम जो करते थे। पर दोस्तों लगातार इस पे वहाँ पार्लियामेंट पे दोस्तों इस पे बहस चल रही थी और दोस्तों बहस के दौरान वहाँ पे वोटिंग किया गया कि वहाँ पे उन लोगों के साथ क्या किया जाए। तो साथियों इसका फैसला ये निकल कर आया है कि वहाँ पे अब फांसी की सज़ा दोस्तों अब नहीं होगी। लगभग वहाँ पे 1300 प्रिजनर है जिनको फांसी की सज़ा वहाँ पे सुनाई गई थी, तो उन सभी लोगों को अब फांसी की सज़ा नहीं होगी। उन लोगों को 40 साल की दोस्तों वहाँ पे जेल की सज़ा दोस्तों सुनाई जाएगी, यानी 40 सालों तक तो उन लोगों को जेल में ही रहना पड़ेगा, यानी पूरी ज़िंदगी मान के चलिए वो लोग जेल में ही गुजारेंगे जो भी संगीन जुर्म अपराध में मलेशिया में वो लोग करते हैं। तो ये मलेशियन हुकूमत की तरफ से कल के दिन ऑफिशियली अनाउंसमेंट किया गया। अगली जो अपडेट दोस्तों आ रही साथियों, सिडनी स्वान जो जो ऑस्ट्रेलियन फुटबॉल लीग है जिसे एफएल भी कहा जाता है, उनसे और कतर एयरवेज के बीच में दोस्तों वहां पे पार्टनरशिप का दोस्तों एग्रीमेंट वहां पे साइन किया गया है। अब दोस्तों ये एग्रीमेंट किसके बारे में है, इसके बारे में तफसील से जानकारी अभी मुझे नहीं मिली है, तो जैसे ही कोई अपडेट्स आती है तो मैं आप तक शेयर वैसे जरूर कर दूंगा। पर दोस्तों फिर भी मैं आपको बता देता हूँ, दोनों के बीच में एग्रीमेंट हुआ है, एएफएल जो कंपनी है उनके बीच में और कतर एयरवेज के बीच में। अगली जो अपडेट दोस्तों हमारे साथ में बहुत ही बड़ी खबर है साथियों, जैसा कि आप लोगों को पता होगा ट्विटर यदि इस्तेमाल करते होंगे तो ट्विटर में आपको चिड़िया का लोगो बना हुआ आता था ब्लू कलर का, पर एलोन मस्क के दोस्तों उन्होंने अपने लोगो को चेंज कर दिया और किसी कुत्ते का दोस्तों लोगो को लगाया है, जो कि आप काफ़ी ज़्यादा मेमे में आप आप लोग फेसबुक वगैरह पे आप लोग देखते होंगे। तो यदि ट्विटर को अभी ओपन करते हो तो आपको वहाँ पे चिड़िया के बजाय आपको कुत्ते वगैरह को दोस्तों देखने को बहुत ही जल्दी मिलने वाली है। तो ये कुछ खबरें थी, कुछ अपडेट्स थी जो कि कतर से आ रही थी, मैंने अब तक शेयर किया। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी हो। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो पे। जय हिंद, अल्लाह हाफिज़ एंड टेक केयर।